Physical education का पेपर हो गया है और अभी हम आए हैं बच्चों का यहाँ पर रिव्यू लेने की आखिर उनका पेपर कैसा गया है। तो आप अपना नाम बताएं और ये बताएं कि ज़की भैया से आप पढ़े थे तो कैसा लगा था आपको।
मेरा पेपर तो इतना अच्छा गया है, मैंने तो ज़की भैया से पढ़ा था। ज़की भैया तो इतना अच्छा पढ़ाते हैं कि।
शर्मा गई मैं हाय हाय, घबरा गई हाय हाय।
It's real.
तेरे नसीब में तू है के नहीं,
नहीं।
तेरे नसीब में मैं हूँ के नहीं।
भाई हैवी सीरीज थोड़ी सक्सेसफुल रही यार, अब आगे करने के इरादा है।
अब बढ़िया है, थोड़ा सा सोते हैं फिर नए सेशन के लिए चालू करेंगे।
तो यार थोड़ा सा सो जाता हूँ और सुबह उठकर ना फिर नए सेशन के लिए वीडियोस बनाऊंगा।
2000 years later.
अरे ज़की भाई उठो यार, नेक्स्ट सेशन का वीडियो नहीं आया, क्या कर रहे हो?
क्या हुआ? मैं इतने दिनों से सो ही रहा था।
और नहीं तो क्या,
मैं जा रहा वीडियो बना रहा, रुक जाओ।
अरे रुक पहले। अरे लाने जा, लाने जा।
So hello everyone, welcome to my channel. तो कैसे हो सभी लोग? तो I hope सभी लोग बढ़िया होंगे, घर बैठे मस्त में आप लोग अपनी प्रिपरेशन कर रहे होंगे। तो मैं जानता हूं आप लोगों ने मुझे कितना याद करे हो और यहां तक कि याद कर लीजिए मेरे घर वालों को भी याद कर चुके होंगे, क्योंकि मैं वीडियोस नहीं ला रहा था और आप लोग काफी ज्यादा परेशान थे। और आप में से काफी सारे लोग ये कह रहे थे, बगावत करने को तैयार हो गए थे कि भैया चैनल अनसब्सक्राइब कर देंगे, भैया रिपोर्ट कर देंगे, भैया दगाबाज निकले। अरे ऐसा नहीं है भाई यार, आप लोग के लिए भिड़ा हुआ था। मैंने आप लोग के लिए खुद से यार मेरी खुद की Physical Education की बुक आप लोग के लिए ला दिया हूं, उसके बारे में वीडियो में आगे बताऊंगा। तो इस वजह से बिजी था, बुक आ चुकी है, अब वीडियोस लगातार धड़ाधड़ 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 आ जाएंगे आप लोग के लिए। और सीबीएसई का तगड़ा कंटेंट आप लोग को Physical Education 2022-2023 के पॉइंट ऑफ व्यू से न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग आप लोग के लिए इस सीरीज में मैं कवर अप करने वाला हूं। सो चैनल को सब्सक्राइब मार लेना, बहुत तगड़ा कंटेंट आप लोग के लिए आने वाला है। इसी के साथ साथ यार व्लॉगिंग भी चालू कर दिया हूं, व्लॉगिंग चैनल को ज्वाइन कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है, Zaki Saudagar व्लॉग्स, जाकर बहुत तगड़े कॉमेडी व्लॉग्स आप लोग के लिए अवेलेबल है, देखो उसको। इसी के साथ साथ Physical Education के अलावा मैं फिजिक्स भी पढ़ा रहा हूं आप लोग को मीम मटेरियल के साथ, क्लास 12 का लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है। सिलम सीरीज तगड़ी, जहां पे आप लोग को one shot series cover up करा रहा हूं, उसको भी देख लेना और अपनी प्रिपरेशन चालू करना। तो यार वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब मारे, साथ ही इंस्टा में फॉलो अप मारे, टेलीग्राम के चैनल को ज्वाइन कर लेना। हर तरफ यार ज्वाइन श्वाइन मार लो यार, आप लोग मुझे गले लगा लो यार, प्लीज यार माफ कर दो यार, मैं जानता हूं बहुत लेट कर दिया, लेकिन अब वीडियोस रेगुलर रहेंगे, मैं भी रेगुलर रहूंगा। क्लास 12 का Physical Education कंटेंट कहीं नहीं जाएगा यार, भैया है ना, क्यों टेंशन लेते हो। देखो धड़ाधड़ 5 चैप्टर कैसे निपटाता हूं आप लोग के लिए अभी, और आने वाले 5 चैप्टर और जल्दी, तो मतलब ऐसे पूरे 10 चैप्टर हम लोग कवर अप करने वाले हैं सीरीज के। तो आज हम लोग देखने वाले पहले चैप्टर को, जिसका नाम है Management of Sporting इवेंट, जो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट आप लोग के लिए होने वाला है। सारे के सारे टॉपिक को डिटेल में समझेंगे और साथ ही साथ आप लोग के लिए प्यारा कंटेंट हमेशा आता रहेगा। इसी के साथ साथ जितने भी मैं आप लोग को ये नोट्स प्रोवाइड करने वाला हूं उसको आप लोग फ्रीली डाउनलोड कर सकते हो मेरी वेबसाइट से zakisaudagar.in से। और zakisaudagar.in पे आप लोग को हमेशा मेरे तरफ से कूपन कोड मिलते रहेंगे जो बुक के लिए रहेंगे, उसमें आप लोग यूज कर सकते हो, रिडीम कर सकते हो और आप लोग को अप टू 30% तक का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो वेबसाइट पे चल जाना, वहां पे आप लोग को फ्रंट पेज में दिख जाएगा और साथ में इस सभी के नोट्स भी आप लोग को वहां पे मिल जाएंगे। कोर्स टैब में भी आप लोग को सिस्टमेटिक वे में वीडियोज अरेंज कर दिया हूं। साथ में यार पीडीएफ वगैरह भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हो या वहीं से रीड कर लेना यार, डाउनलोड का झंझट नहीं है, वहीं के वहीं पढ़ लो और खत्म करो, ठीक है जी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे आज के इस वीडियो। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी पहली यूनिट को जिसका नाम है मैनेजमेंट ऑफ स्पोर्ट्स इवेंट, और ये क्लास 12 के पॉइंट ऑफ व्यू से रहने वाली है। नए सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ने वाले हैं, 2022-2023 के सभी स्टूडेंट के लिए होने वाला है। सो आगे बढ़ने से पहले यार काफी सारे लोग मुझे बोल रहे थे भैया यार वीडियोस लेट लाए हो, ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए यार दोस्तों क्योंकि मैं आप लोग के लिए प्रिपेयर कर रहा था मेरी खुद की ऑफिशियल फिजिकल एजुकेशन की बुक जो अब मार्केट में अवेलेबल हो चुकी है ई बुक और साथ ही साथ प्रिंटेड फॉर्मेट में। तो आप लोग इसको परचेज जाके कर सकते हो। ई बुक में अगर आप चाहते हो तो आप लोग इसको Amazon Kindle से परचेज कर सकते हो। अगर आप चाहो ई बुक के थ्रू पढ़ना तो Amazon Kindle से आके आप ले लेना, और अगर आप चाहते हो कि यार आप इसको प्रिंटेड फॉर्मेट में पढ़ना तो Amazon और फ्लिपकार्ट में तो अवेलेबल है ही, लेकिन अगर आपको स्पेशल डिस्काउंट चाहिए 20% का तो आप फेस्टिवल कोड यूज करना। अगर आप Notionpress नाम की जो वेबसाइट है, लिंक सभी डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके परचेज करोगे आपके घर तक के आपकी बुक आ जाएगी। और ये कोड को जरूर यूज कर लेना, और सिर्फ 250 प्लस यूजर्स के लिए ये कोड एप्लीकेबल होने वाला है। अब आप में से काफी सारे लोग बोलेंगे भैया यार जब तक हमने ये वीडियो देखे तब तक के तो यार ये कोड यूजफुल नहीं रहेगा। ऐसा नहीं है यार, आप लोग मेरी वेबसाइट पे चल जाना zakisaudagar.in पे, फ्रंट पेज में आप लोग को ढेर सारे कूपन्स मिलते रहेंगे हमेशा अप टू 20 अप टू 30% off के, सो that आप लोग उस कोड को भी यूज करके Notionpress से आप लोग प्रिंटेड फॉर्मेट की बुक बुलवा सकते हो जो मेरे थ्रू लिखी गई है और मैं उसका खुद ऑथर हूं, जहां पे आप लोग को प्रिसाइज फॉर्म में आप लोग को सारे चैप्टर 2022 2023 के अकॉर्डिंग होने वाले प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है उसमें आप लोग को यार सारे टाइप के शॉर्ट क्वेश्चन, लॉन्ग क्वेश्चन और साथ ही साथ वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस अवेलेबल है जो लास्ट ईयर आए हुए हैं। तो बहुत ज्यादा बेनिफिशियल है बुक आप लोग के लिए रहने वाली है। लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है, जाके परचेस मारे और यार स्टार्ट करें अपनी प्रिपरेशन को। तो आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं कुछ इन टॉपिक्स को, जिसमें सबसे पहले हम लोग देखेंगे फंक्शन ऑफ स्पोर्ट्स मैनेजमेंट, जिसमें हम लोग देखेंगे प्लानिंग क्या होता है, ऑर्गेनाइजिंग क्या होती है, स्टाफिंग क्या है, डायरेक्टिंग क्या है, कंट्रोलिंग क्या है। इसके बाद हम लोग देखेंगे वेरियस कमिटीज कौन कौन सी होती है और उनकी क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज है, मतलब क्या pre tournament responsibility, post tournament responsibility, during tournament responsibilities क्या क्या होती है। इसके साथ साथ हम लोग देखने वाले हैं कि आखिर फिक्सचर्स क्या होते हैं और फिक्सचर्स के टाइप्स क्या है। फिक्सचर्स में भी हम लोग क्या देखेंगे कि नॉकआउट फिक्सचर्स क्या होते हैं। नॉकआउट के अंदर कुछ कॉन्सेप्ट हम लोग देखने वाले बायस, सीडिंग, इन सब के, और इसी के साथ साथ लीग टूर्नामेंट के बारे में। और लीग टूर्नामेंट में दो इंपॉर्टेंट मेथड्स है जो स्टेयरकेस और साइक्लिक की होने वाली है। अब एक चीज सुनना, ये जो वीडियो है पूरा का पूरा ये पार्ट फर्स्ट रहने वाला है इस चैप्टर का, जहां पे हम लोग ये दो पॉइंट को पढ़ने वाले हैं।
लास्ट वाला जो आप लोग का है फिक्सचर्स वाला, इसको मैं डेडिकेटली आप लोग के लिए अलग से कराऊंगा, ठीक है, क्योंकि ये एक अलग सा टॉपिक है, इसलिए इसका पार्ट सेकंड आप लोग को नेक्स्ट डे आ जाएगा। अगर आप रिकॉर्डेड देख रहे हो तो आ चुका होगा, लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके देख सकते हो। ये सभी का सभी न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग होने वाला है, जो नए सिलेबस 2022-2023 के लिए है। तो बिल्कुल टेंशन नहीं लेना, सभी चीजें हम लोग यार पॉइंट टू पॉइंट पढ़ेंगे, डिटेल में पढ़ेंगे। और जो नहीं समझ में आता है, ऐसा लगता है कि यार भैया कोई दिक्कत आ रही, तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हो, टेलीग्राम के चैनल में आप लोग मुझसे पूछ सकते हो, ठीक है जी। तो चलो शुरू करते हैं, जिसका नाम क्या है कि functions of sports event management. मतलब क्या, जैसे कि आप लोग यार सोचो, आप ही को कह दिया गया कि आईपीएल ऑर्गेनाइज कराओ। अगर आपको कह दिया गया आईपीएल ऑर्गेनाइज कराने के लिए तो क्या क्या करना पड़ेगा, कौन कौन से ऐसे फंक्शंस हैं जिसके थ्रू आप लोग स्पोर्ट्स के इवेंट को ऑर्गेनाइज करा सकते हो, कैसे उसको प्रिपेयर कर सकते हो, कैसे आप उसको स्टार्ट कर सकते हो, इसके बारे में यहाँ पे पढ़ने वाले। अब आप में से काफी सारे लोग के दिलो दिमाग में एक चीज आती होगी कि आखिर स्पोर्ट्स इवेंट क्यों करवा रहे हैं। <laughs> ऐसा तो नहीं है ना कि विमल का ऐड करवाना है तो बोले स्पोर्ट्स इवेंट ऑर्गेनाइज करा दो, स्पॉन्सर विमल,
विमल बोलो जुबा केसरी।
ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप स्पोर्ट्स इवेंट ऑर्गेनाइज करा रहे हैं तो इसका सबसे इंपॉर्टेंट रोल क्या है कि आप लोग का या कोई चिल्ड्रन है, यंगस्टर है या जो पब्लिक है, उन सब का क्या हो सके, ओवरऑल डेवलपमेंट हो सके। क्योंकि अगर उसमें पार्टिसिपेट करेंगे, वो अपने आप को फिजिकली फिट रखेंगे, अपने आप को यार और बेस्ट दिखाने की कोशिश करेंगे, सो that यार वो अपने प्लेटफॉर्म में या फिर जो भी इंडिविजुअल स्पोर्ट्स है उसमें बेस्ट दे सके। आप में से काफी सारे लोगों को लगता होगा ना कि यार स्पोर्ट्स इवेंट ऑर्गेनाइज कराना तो ऐसे हलवा काम होता है, ऐसा नहीं है यार। उसके लिए आप लोग को एक प्रॉपर फंक्शनिंग की जरूरत है। तो इसी के बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। आप लोग के फाइनल एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है कि क्या क्या फंक्शंस होते हैं स्पोर्ट्स मैनेजमेंट के या स्पोर्ट्स इवेंट मैनेजमेंट के। तो ये कुछ स्पेसिफिक आप लोग को फंक्शंस के बारे में पढ़ना है। सबसे पहले हम लोग देखेंगे प्लानिंग क्या होता है, दूसरा देखेंगे ऑर्गेनाइजिंग क्या है, फिर कंट्रोलिंग के बारे में, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग, ये सभी के सभी जो 5 पॉइंट है इनके बारे में हमको समझना है अच्छे से, और यही हम लोग को एग्जाम में लिख कर आना है।
ओके।
तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले function of sports event management के पहले पॉइंट से, जिसका नाम होता है प्लानिंग। तो प्लानिंग क्या है? प्लानिंग का मतलब ये कि यार देखो, सीधी सिंपल बात, जैसे आपके भाई के छोटे लड़के का मुंडन है तो उस टाइम आपको बोला जाएगा कि यार तुमको पूरा पूरा इवेंट ऑर्गेनाइज करना, मुंडन प्रोग्राम। तो आप क्या करोगे, पहले आप प्लानिंग करोगे, कब होने वाला है, क्या क्या होने वाला है, कितने लोग आएंगे, कैसा रहेगा, क्या नहीं रहेगा, सो that वो स्पेसिफिक मुंडन का प्रोग्राम सक्सेसफुल हो सके। सेम टू सेम स्पोर्ट्स की प्लानिंग कुछ इस तरीके से की जाती है कि फॉर एग्जांपल नेक्स्ट ईयर के अप्रैल को 12 तारीख से हम लोग आईपीएल स्टार्ट करने वाले हैं, उससे पहले हमें क्या क्या चीजें करनी है, कैसी प्रिपरेशन रखनी है, कहां पे ऑर्गेनाइज कराना है, क्या क्या चीजें कराना है। मतलब क्या, आपका एक स्पेसिफिक गोल होगा, आप गोल से पहले सभी चीजों को स्पेसिफिकली आप लोग यार सोच कर रखते हो, उसके लिए स्ट्रेटेजीज बनाते हो जिससे कि आपका जो गोल है वो अचीव हो सके। जैसे आप एग्जाम में प्रिपरेशन करते हो ना कि यार मेरा एग्जाम आने वाला है 4 महीने 5 महीने बाद, तो मैं अभी से प्रिपरेशन कर रहा हूँ। एग्जाम की प्रिपरेशन एक किस्म से क्या है, वो एक किस्म की प्लानिंग है, सो that आप लोग का जो एग्जाम है उसमें आप अच्छे मार्क्स ला सको। तो स्पेसिफिकली स्पोर्ट्स की प्लानिंग भी कुछ इसी तरीके से होती है, जहां पे आप लोग पहले से डिसाइड करके रखते हो जो भी स्पेसिफिक गोल में आप लोग करने वाले हो, कैसे करोगे, कहां करोगे, कब करोगे, और उसके रिगार्डिंग जो भी चीजें होती है वो सब आप लोग पहले से डिसाइड करके रखते हो, सो that जो स्पेसिफिक डिजायर गोल है वो सक्सेसफुली ऑर्गेनाइज हो सके। तो यार प्लानिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। बिना प्लानिंग के अगर आप करोगे, सीधी सिंपल बात ना, बिना प्लानिंग के अगर किसी से मिलने भी जाओगे तो इतने जूते पड़ेंगे ना उसके घर के सामने, समझ रहे हो ना किसके बारे में कह रहा हूँ। तो I hope तुम लोग को यहां तक के क्लियर हो चुका होगा। तो प्लानिंग काफी इंपॉर्टेंट है और ये स्पोर्ट्स इवेंट मैनेजमेंट का सबसे पहला और इंपॉर्टेंट फंक्शन है। तो नेक्स्ट पॉइंट आता है आप लोग का ऑर्गेनाइजिंग। ऑर्गेनाइजिंग भी एक काफी इंपॉर्टेंट टास्क है या फंक्शन है, हम कह सकते हैं स्पोर्ट्स इवेंट मैनेजमेंट का। आप जानते हो, जैसे यार मैंने कहा ना आप लोग को, आप किसी से मिलने जा रहे हो, है ना, उसका बर्थडे मनाने वाले हो, तो यार उसमें से कोई ना कोई आपका दोस्त एक ऑर्गेनाइजर होगा ना जो सारे रिसोर्सेज को लाकर देगा,
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना?
कहाँ पे होने वाला है, कैसे होने वाला है, किस तरीके से उसको अचीव किया जा सकता है, उन स्पेसिफिक रिसोर्सेज से कैसे उसको एलोकेट करना है, वो सभी का सब ऑर्गेनाइजिंग के अंदर आएगा कि यार कहाँ ऑर्गेनाइज करना है, कौन से कैफे में, इस तरीके से। ऐसी स्पोर्ट्स इवेंट के साथ भी होता है, जो भी रिसोर्सेज लग रहे हैं, जो भी स्पेसिफिक स्पोर्ट्स की प्लानिंग करी गई है उसके अकॉर्डिंग आप लोग उसको इंप्लीमेंट कर सको। समझ में आया ना?
ओके।
अगला होता है स्टाफिंग। स्टाफिंग का मतलब क्या, जैसे यार सीधी सिंपल बात है, आप उससे मिलने जा रहे हो, आपने अलग अलग लोगों को काम दे दिया, भाई तू केक लेके आ जाना उसके लिए, भाई तू कैंडल्स ला देना, भाई तू वो गिफ्ट ला देना, बड़ा वाला टेडी मेरे बाबू को पसंद है। तो ऐसे अलग अलग आप लोग स्पेसिफिक टास्क दे सकते हो, मतलब मैं कह सकता हूँ स्टाफिंग कर सकते हो, अलग अलग लोगों को स्पेसिफिक काम दे सकते हो। ऐसे स्पोर्ट्स में भी होता है, तो डिफरेंट डिफरेंट लोगों को बुलाते हो आप लोग और उनको डिफरेंट डिफरेंट काम दे देते हो, कह देते हो कि भाई ये वाला काम आपका है, ग्राउंड को आपको संभालना है, लाइटिंग्स आपको देखना है, जो भी ऑर्गेनाइजिंग का काम होगा वो आप लोग को देखना है, टेक्निकल वर्क किसी और को देखना है। तो ऐसे यार स्टाफिंग में होता है जो different different aims and objective respective staff person को दे दिए जाते हैं, जिससे कि वो अच्छे से उस टूर्नामेंट को ऑर्गेनाइज करा सके। अगला होता है डायरेक्टिंग। डायरेक्टिंग का मतलब क्या, आप सभी लोग जानते हो कि हर एक फंक्शन में एक डायरेक्टर होता है। जैसे आप जानते होंगे आपके घर में कोई यार फंक्शन वंक्शन होता होगा तो उसमें एक बड़े बुजुर्ग जो रहते हैं ना वो डायरेक्टर रहते हो, काम ज्ञान देने की बात, हाँ यहाँ कर लो, उसको वहां रख दो, मतलब डायरेक्शन देने वाला काम। तो डायरेक्टर क्या करता है, इसके अंदर लीडरशिप क्वालिटी होती है। जैसे स्पोर्ट्स इवेंट आप ऑर्गेनाइज करा रहे हो, आईपीएल का आपको पूरा जिम्मा दे दिया गया, आप क्या हो एक किस्म से डायरेक्टर हो, आप सभी को देख रहे हो कि कहीं कोई गलत तो नहीं हो रहा है, कैसे चीजें हो रही है, अगर कुछ प्रॉब्लम्स आ रही तो उनको जाके आप मोटिवेट कर सकते हो कि नहीं यार भाई आपको आगे बढ़ना है। जैसे आपका दोस्त बोल रहा नहीं यार क्या पता उसके पापा देख ले, नहीं यार भाई तुझे आगे बढ़ना है, समझ में आया इस तरीके की चीजें। तो डायरेक्टर का काम क्या होता है कि जो भी स्पेसिफिक गोल है वो सही तरीके से चलते रहे, फ्लुएंटली चलते रहे, लीडरशिप क्वालिटी उसके अंदर आ सके और जो स्पेसिफिक टास्क दिया जा रहा है स्टाफ पर्सन को वो लोग उसको स्मूथली कर सके। हमेशा यार डायरेक्टर जो है वो समझाता भी है, डांटता भी है और फिर साथ ही साथ अप्रिशिएट भी करता है। तो डायरेक्टिंग एक काफी इंपॉर्टेंट चीज है।
परंपरा प्रतिष्ठा, अनुशासन।
बिना डायरेक्टिंग के यार जो इवेंट है आप लोग का स्पोर्ट्स का वो अच्छे से सक्सेसफुली ऑर्गेनाइज नहीं हो पाएगा। अगली चीज निकल के आती है कंट्रोलिंग। तो कंट्रोलिंग एक ऐसी प्रोसेस होती है जो लीडर के बात होती है, जैसे डायरेक्टर वगैरह, वो क्या करेंगे, सभी चीजों को देख परख कर रखेंगे, कोई गलतियां ना हो सके। समझ में आ रहा है मेरी बात?
धुलिया वासियों, गाना गाओ मेरे साथ।
मेरे देश की धरती।
जैसे यार मैंने कहा था ना कि आपके भाई के लड़के का मुंडन है, उसमें गुलाब जामुन कितने बढ़ चुके, कितने लोग खा रहे हैं, भाई आप जाके वहां पे चेकआउट करोगे कि 2 से 2 लोग ही ले चल रहे, एक ने लाया बैग और भर लिए पूरे अंदर और जाके चोरी करके चला गया, तो बाकी लोग तो खा ही नहीं पाएंगे ना। कंट्रोलिंग एक काफी इंपॉर्टेंट चीज है। जब भी आप लोग स्पोर्ट्स के इवेंट को ऑर्गेनाइज कराते हो तो उस टाइम पे आप लोग की कंट्रोलिंग होना बहुत जरूरी है, सो that आप लोग स्पेसिफिकली मेजर कर सको परफॉर्मेंस का, किस तरीके से वो टास्क अचीव हो रहा है कि नहीं हो रहा है, कोई इरेगुलरिटीज तो नहीं आ रही है उस स्पेसिफिक टास्क को परफॉर्म करने के टाइम। तो ये कंट्रोलिंग का पूरा पूरा काम होता है जिससे कि यार सक्सेसफुली हम लोग स्पोर्ट्स इवेंट को ऑर्गेनाइज कर सके। होप सो तुम लोग को ये सभी चीजें क्लियर हो चुकी होंगी। सो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोग को बताना चाहता हूं कि अनअकैडमी के प्राइस हाइक होने वाले हैं सारे के सारे कैटेगरी के लिए। तो अगर आप लोग चाहते हो अपनी अपकमिंग प्रिपरेशन करना क्लास 12 के लिए या आने वाले किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए, तो जल्द से जल्द आप लोग अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन ले लो। अगर आप लोग जल्द से जल्द लेते हो तो आप लोग को यार कम दाम में यार बेस्ट कॉन्टेंट अवेलेबल हो जाएगा। अनअकैडमी के टॉप एजुकेटर्स वहां पे आप लोग को घर बैठे पढ़ा रहे हैं। K-12 category में मैं खुद भी आप लोग को फिजिक्स और physical education पढ़ाता हूँ, आप लोग मेरे साथ भी पढ़ सकते हो। तो जब भी आप लोग अपना सब्सक्रिप्शन प्लान करते हो तो आप लोग मेरा कोड यूज कर सकते हो। कोड का नाम है ZAKI Zaki 100। तो जैसे आप इस कोड को यूज करोगे तो आप लोग को यार स्पेशल डिस्काउंट मिल जाएगा जो आप लोग का अप टू 20 to 30% का हो जाता है। तो इस कोड को यूज करो और अपनी घर बैठे प्रिपरेशन स्टार्ट करें। लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है, वहां से जाके आप लोग शुरू कर सकते हैं। तो अगला टॉपिक हमारा निकल के आता है कि आखिर कौन कौन सी डिफरेंट डिफरेंट टाइप की कमेटी होती है और कौन कौन सी उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती है। ये अगला टॉपिक है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान देना। अब देखो एक बात बताओ, आपने क्या करे, सबसे पहले प्लानिंग कर दिया है ना, और बाकी के फंक्शंस को और अचीव कर लिया। मतलब क्या, आपने एक इवेंट के बारे में सोच लिए। अब आप एक दिमाग लगाओ यार, जब आप लोगों ने प्लानिंग करे हो कि आप लोग को आईपीएल ऑर्गेनाइज कराना है तो लोग भी तो लगेंगे ना, उनके लिए डिफरेंट डिफरेंट रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी तो रहेगी ना। जी हाँ, तो यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट हम लोग कमिटीज फॉर्म करेंगे सो that यार जो आपका स्पेसिफिक गोल है वो सक्सेसफुली अचीव हो सके। होप सो तुम लोग को क्लियर हो रहा है। तो हम लोग क्या करते हैं यार, स्पोर्ट्स के लिए डिफरेंट डिफरेंट टाइप की कमिटीज बनाते हैं। अरे जैसे यार आपकी बेबी का यार बर्थडे है तो आप लोग क्या कर रहे हो, अलग अलग दोस्तों को अलग अलग कमेटी के काम दे दियो ना कि तू केक के बारे में देख लेना, तू देख लेना वो कैफे में सब कुछ ऑर्गेनाइज हो गया कि नहीं, वो उसकी जो दोस्त है उसको घर से लेकर कैफे तक लेकर आ रही है कि नहीं।
कमाल है भाई।
ऐसे डिफरेंट डिफरेंट आप लोग कमेटी बांट देते हैं और उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। सेम टू सेम यहाँ पे भी ऐसा होता है। तो कमेटी में सबसे पहली कमेटी आती है जिसका नाम है पब्लिसिटी कमेटी। पब्लिसिटी कमेटी का काम क्या होता है, ये पब्लिसिटी करती है, प्रोपेगेंडा ऑफ स्पोर्ट्स करती है। आप देखते हो कि जैसे इंडिया पाकिस्तान का मैच आता है तो मौका मौका ऐड आने लग जाते हैं। स्पोर्ट्स इवेंट की हाइप बढ़ जाए बहुत ज्यादा, और अगर ये हाइप बढ़ेगी तो यार वो स्पेसिफिक स्पोर्ट्स प्रोग्राम और ज्यादा वो चाहिए होगा। तो पब्लिसिटी कमेटी का काम यही होता है, ये वेन्यू डिसाइड करती है कहाँ होने वाला है, कब होने वाला है, कैसे होने वाला है, और मार्केटिंग का काम से रिलेटेड सब चीजें पब्लिसिटी कमेटी करती है।
नाम से समझ में आ रहा है। अगली चीज है ट्रांसपोर्टेशन कमेटी। ट्रांसपोर्टेशन कमेटी का काम क्या होता है यार, जितने भी प्लेयर्स खेल रहे हैं ना उनको होटल से लेकर ग्राउंड तक के, ग्राउंड से होटल तक के, या उनको कहीं और जाना करना है तो उन सब का काम ट्रांसपोर्टेशन कमेटी देखती है। अगला होता है डेकोरेशन एंड सेरेमनी कमेटी। मतलब क्या, ग्राउंड को सजाया जाता है, ओपनिंग सेरेमनी, क्लोजिंग सेरेमनी, और वो इवेंट जब तक चलता रहता है तो यार सजावट अजावट हो जाती है, आप देखते होंगे, डेकोरेशन होता है, ये सभी काम यार डेकोरेशन और सेरेमनी कमेटी का होता है। अगली कमेटी होती है आप लोग की ग्राउंड एंड इक्विपमेंट कमेटी, बहुत इंपॉर्टेंट है। ग्राउंड कमेटी वो कमेटी है जो ग्राउंड का देखभाल रखती है, ग्राउंड जो है वो अच्छा रहे। पता चल रहा है क्रिकेट खेलने आए, जाके देखे तो वहां जेसीबी जितना बड़ा गड्ढा खुदा हुआ है, तो क्या वहां पे ग्राउंड में खेल पाएंगे? नहीं भाई। जब भी आप लोग स्पेसिफिक टूर्नामेंट के बारे में सोच रहे हो तो आपको पहले से देखना पड़ेगा ना कौन कौन से ग्राउंड में खिलाना है, और उसको आपको वेल प्रिपेयर रखना पड़ेगा। तो ग्राउंड कमेटी का काम वो होता है। इक्विपमेंट कमेटी क्या करती है कि यार फॉर एग्जाम्पल यार किसी बैट्समैन की पहली बॉल पे आउट हो गया, वो बोला मैं बैट लेके जा रहा। अब ऐसा तो नहीं होगा ना कि यार स्पोर्ट्स इवेंट को यार रद्द करा दे, क्या होगा कि यार दूसरा बैट लेकर दूसरा प्लेयर आ जाएगा। मतलब क्या कि डिफरेंट डिफरेंट स्पोर्ट्स इवेंट में सारे इक्विपमेंट क्या पहले से अरेंज है कि नहीं, उन सब के बारे में ध्यान रखता है इक्विपमेंट कमेटी। अगला होता है कमेटी फॉर ऑफिशियल। मतलब क्या, जितने भी ऑफिशियल्स होते हैं ना, रेफरी हो गए, जजेस हो गए, एम्पायर हो गए, उनकी सैलरी देना, उनके जितने भी अलाउंसेज हैं या उनके लिए स्पेसिफिकली ख्याल रखने का काम ऑफिशियल कमेटी करती है। समझ में आया। अगली होती है अनाउंसमेंट कमेटी, जिसमें कि आप जानते हो आपके फेवरेट आकाश चोपड़ा जी बैठते हैं
फुल टॉस है, गेंद गई है 6 के लिए।
और हमेशा आप लोग को यार पूरी तरीके से यार एंटरटेन करते रहते हैं। अगली कमेटी होती है फर्स्ट एड कमेटी। किसी के सर्वर में पड़ गई या किसी के कहीं और पड़ गई,
ये देखिए एक और बॉल और ये शानदार शॉट, ओ my God, तीनों बॉलें आपस में टकरा सकती।
तो ऐसे टाइम पे क्या होता है कि अगर आप लोग को जब भी हेल्थ फैसिलिटी की जरूरत पड़ती है तो स्पोर्ट्स इवेंट के अंदर ऐसे फर्स्ट एड कमेटीज बना दी जाती है कि अगर कोई प्रिलिमिनरी ट्रीटमेंट प्रोवाइड करना है किसी को तो आप लोग उसको प्रोवाइड कर सको, जिससे कि उसकी जान बच सके। अगला होता है फाइनेंस कमेटी, काफी इंपॉर्टेंट है, बिना इनके यार कुछ काम होगा नहीं। अब यार आप देखते होंगे डिफरेंट डिफरेंट एड्स वगैरह आते हैं, विमल पान मसाला का एड आ रहा है तो वो क्या कर रहा है, स्पॉन्सर से प्रोवाइड कर रहा है, सो that एक बजट। अब देखो जब भी बजट प्रिपेयर होता है, मतलब फाइनेंस कमेटी का काम क्या है, बजट प्रिपेयर करना, कौन कौन से स्पॉन्सर आने वाले हैं और कितना खर्चा होगा, एक्सपेंडिचर क्या होगा, कहां खर्चा करना है, कैसा करना है, क्या नहीं करना है, वो सभी काम फाइनेंस कमेटी का होता है। अगला होता है रिफ्रेशमेंट और एंटरटेनमेंट कमेटी। रिफ्रेशमेंट मतलब ग्राउंड में आप देखते हो रिफ्रेशमेंट प्रोवाइड करे जाते हैं प्लेयर्स को, लोगों को। साथ ही साथ आप देखते होंगे एंटरटेनमेंट कमेटी भी रहती है जो हमेशा वहां पे नाच गाना चलता रहता है। अगर आप कभी ग्राउंड वगैरह गए होगे तो वहां पे भी इस तरीके से इवेंट छोटे मोटे होते रहते हैं। तो ये सब काम कौन करता है, committee for refreshment and entertainment ये काम करती है। होप सो तुम लोग को ये कमेटीज याद रहेगी, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट ये कमेटीज होती है। अब देखो एक चीज याद रखना, जिसको जो काम दिया जाता है जिस कमेटी का, उसको वही काम करना रहता है, ठीक है ना। जिस कमेटी के अंदर डाला गया वो काम करना है। ऐसा नहीं है कि पता चल रहा है आप लोगों को फर्स्ट एड कमेटी में डाल दिए और आप जाके यार डेकोरेशन कमेटी में खड़े हो क्योंकि वहां पे वो खड़ी।
समझ में आया मेरी बात? तो जिसका जो काम है उसको वो करना पड़ेगा। आपको एग्जाम में भी कुछ इतनी कमेटीज के बारे में लिखकर आ जाओगे, एक्सप्लेन कर दोगे, आराम से आप लोग को नंबर मिल जाएंगे। एक बार बुक रीड कर लेना जो मैंने आप लोग को आप लोग के लिए बनाया हूँ, वो बुक रीड कर लेना, उसमें आप लोग को एक और बार कवर अप हो जाएगा अच्छे से और आप लोग को समझ में आ जाएगा। मेरे ख्याल से क्लियर है यहाँ तक के। अब देखो डिफरेंट डिफरेंट कमेटी बना दी, इनकी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज तो होगी ना। हाँ जी, तो देखो जितनी कमेटीज बनाई उन सबका काम क्या है। तो देखो एक होता है प्री टूर्नामेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी, मतलब क्या, अरे भाई टूर्नामेंट शुरू होने से पहले, जैसे कि उसका बर्थडे है तो उससे पहले सोच कर रखते हो ना क्या क्या देना है उसको, सेम टू सेम रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती है टूर्नामेंट शुरू होने से पहले। क्या क्या आप लोग यार टूर्नामेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटीज बांटोगे लोगों को, डिफरेंट डिफरेंट काम प्रोवाइड करोगे, साथ में बजट प्रिपेयर करोगे कि यार भाई टूर्नामेंट कितना बड़े स्केल में कराना है। एक चीज याद रखो, जितना बड़ा बजट रहेगा उतना ज्यादा लार्ज स्केल में यार वो टूर्नामेंट को ऑर्गेनाइज कराया जा सकता है। इसी के साथ साथ यार different different committees organising sports वगैरह आप लोग शुरू करोगे, प्राइजेस वगैरह के बारे में सोच के रखोगे, कौन कौन से सर्टिफिकेट्स देना है विनर्स को, कहाँ पे होने वाला है, कब होने वाला है, ये बताना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। पता चल रहा है यार आपने राजस्थान रॉयल्स को कह दिया कि भैया मैच खेलने आना है, वो पता चल रहा है ऊँट से बैठ कर आ रहे हैं और अगले साल पहुंच रहे हैं।
2,000 years later.
इसी के साथ साथ अगला होता है ड्यूरिंग टूर्नामेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी। इसका मतलब ये है कि जब टूर्नामेंट चल रहा है तो उस टाइम पे प्रॉपर डिसिप्लिन बना रहे, जो भी टूर्नामेंट के अंदर हो रहा है उनका प्रॉपर रिकॉर्ड बनाकर रखो और जितने भी अपडेट्स है वो प्रोवाइड करते रहे। पता चल रहा बेचारे रायडू ने 50 रन बनाया, वहां पे लिखकर आ रहा महेंद्र सिंह ने बनाया, ऐसा नहीं होना।
अबे तू है कौन तू?
अंबाती रायडू।
ये क्या चीज हो?
अगली चीज क्या होती है, वो होती है पोस्ट टूर्नामेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी। मतलब क्या, टूर्नामेंट खत्म होने के बाद आप जानते हो क्या टूर्नामेंट खत्म होगा तो उसके बाद आपको प्राइजेस देना है विनर्स के बारे में, उनके सर्टिफिकेट्स उनको देना है, आप लोग को रिकॉर्ड्स को मेंटेन करके रखना है, जितने भी चीफ गेस्ट आए उनको कहना है बधाई हो आप लोग को और आपके परिवार वालों को बहुत बहुत शुक्रिया आने के लिए। इसी के साथ साथ डिटेल रिजल्ट घोषित करना पड़ेगा, जितने ऑफिशियल्स आए हैं, जजेस थे, रेफरी थे और जो मेंबर्स वगैरह जो पार्टिसिपेट करें इस इवेंट में, पूरे के पूरे फंक्शंस में, उसके अंदर जितने लोग काम करें उनकी पेमेंट शेमेंट करना, ये सब काम पोस्ट टूर्नामेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी के अंदर आएगा। तो एग्जाम में क्वेश्चन बने तो क्या तुम लोग कर पाओगे इसको? तो नेक्स्ट टॉपिक है आप लोग का टूर्नामेंट। अब देखो जैसे आप लोग अपना सिलेबस एक बार ऑब्जर्व करोगे तो उसमें आप लोग को देखने मिलेगा कि यार ये वाला पॉइंट तो कहीं लिखा नहीं है कि यार टूर्नामेंट पढ़ना है। भैया आपने ये दो पॉइंट तो पढ़ा दिए, टूर्नामेंट क्या चीज है सुनने की कोशिश करना। जब अगर आप लोग को ये टॉपिक समझना है तो आपको टूर्नामेंट के बारे में थोड़ा बहुत समझना पड़ेगा। I know कि ये टॉपिक आप लोग के सिलेबस में नहीं है, बट मैं इसको हल्का हल्का ऊपर ऊपर से समझा दे रहा हूँ सो that तुम लोग के काम आ सके। टूर्नामेंट क्या होता है, देखो समझो एक ग्राउंड है आपके घर के पास में और हो रहा क्या है कि चार गलियां रहती है, चार गली के लड़के लोग आ गए, 11-11 की टीम लेकर, क्या एक ही ग्राउंड में चार लोग खेल पाएंगे? मतलब चार टीम खेल पाएगी? नहीं खेल पाएगी ना। तो चारों टीम ने डिसाइड करी कि एक काम करते हैं, हम एक स्पोर्ट्स का इवेंट ऑर्गेनाइज कराते हैं जहां पे हम सभी एक दूसरे के साथ मैच खेलेंगे एक प्रॉपर स्केड्यूल में, जो जीतेगा वो विनर कहलाएगा, जो हारेगा वो टूर्नामेंट से बाहर हो जाएगा। समझ में आया? तो टूर्नामेंट एक किस्म से क्या होता है, टूर्नामेंट एक किस्म का कॉम्पिटिशन होता है जहां पे डिफरेंट डिफरेंट टीम्स एक दूसरे से पार्टिसिपेट करती है, जीतने वाली टीम टूर्नामेंट की विनर कहलाएगी, हारने वाली अपने घर जाएगी।
तो यार टूर्नामेंट यार डिफरेंट डिफरेंट लेवल पे होता है, zonal level, national level, international level, गली छाप लेवल जिसमें मैं रहा हूँ। आप लोग कौन से लेवल पे खेले हो जरूर बताना। इसी के साथ साथ यार एग्जाम्पल की बात करें तो यार टूर्नामेंट में बहुत सारे हो सकते हैं यार। आईसीसी वर्ल्ड कप हो गया, आप लोग एशिया कप खेलते हो, हमारा आईपीएल हो गया, ओलंपिक गेम्स हो गए, एशियन कप्स हो गए और डिफरेंट डिफरेंट टाइप, विंबलडन हो गया, डेविस कप हो गया, और ऐसे डिफरेंट डिफरेंट होते हैं। आप चाहो तो जितना लिखना चाहो उतना लिख सकते हो। क्लियर है यहाँ तक कि? अब याद रखना, जब भी टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज कराते हो तो बिना प्रॉपर प्लानिंग किए आप टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज नहीं करा सकते। आंख बंद करके बिना कुछ सोचा ले चलो आओ टूर्नामेंट कर लेते, ऐसा नहीं होता। आईपीएल क्या ऐसे आंख बंद करके हो जाता है? नहीं भाई, सब चीज़ की प्लानिंग रहती है, पहले से साल भर पहले से सब चीज़ें प्रिपेयर होने लग जाती है। यहाँ तक क्लियर है। अगली बात करते हैं इंपॉर्टेंस की, कि टूर्नामेंट क्यों खिलाना चाहिए। देखो मैं आपको ऊपर ऊपर तौर से बता दे रहा हूँ because ये आप लोग के सिलेबस में नहीं है, हल्का हल्का समझा दे रहा हूँ because fixture जो है ना इसी से रिलेटेड, इसलिए बता रहा हूँ। तो आइए जानते हैं इसका इंपॉर्टेंस क्या है। जैसे यार समझो कोई भी एक स्पोर्ट्स पर्सन है, अगर उसको अपनी स्किल को डेवलप करना है तो उसको रेगुलर टूर्नामेंट खेलना चाहिए। अगर आपने धोनी वाली मूवी देखे होंगे तो उसमें उनके जो वो रहते हैं ना, वो रेलवे मिनिस्टर, उनसे वो बात करते हैं कि यार मैं अगर टेनिस बॉल से खेलूंगा तो मेरा क्या गेम खराब हो जाएगा। वो क्या कहते हैं, नहीं यार टूर्नामेंट तो खेलते रहना चाहिए जिससे स्किल बढ़ता है। समझ में आया मेरी बात? तो यार आप लोग जितना ज्यादा टूर्नामेंट खेलोगे उतना ज्यादा आपका स्किल डेवलप होगा। इसी के साथ साथ प्रोपेगेंडा ऑफ स्पोर्ट्स भी होता है, लोगों को ज्यादा से ज्यादा पता लगता है। पहले कबड्डी के बारे में इतना ज्यादा यार हमारे इंडिया में, मानता हूं कि हमारा इंडिया का स्पोर्ट्स है, लेकिन यार ज्यादा लोग देखते नहीं थे। जब से प्रो कबड्डी आया तो मेरे ख्याल से आप भी देखने लग गए होंगे, देखते हो कि नहीं देखते हो? तो इसलिए प्रोपेगेंडा जरूरी रहता है। सिलेक्शन के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट रहता है टूर्नामेंट। आईपीएल में जो अच्छा खेलता है उसको सिलेक्ट कर लिया जाता है इंडियन टीम के लिए। इसी के साथ साथ नेशनल इंटरनेशनल इंटीग्रिटी भी बढ़ती है, सोशल क्वालिटीज डेवलप होती है, और साथ ही साथ सोर्स ऑफ रिक्रिएशन, मतलब क्या नए नए चीजों के बारे में हमेशा टूर्नामेंट में क्या क्या नया करते रहना चाहिए उसके बारे में भी ये चीजें आती रहती है। अब ये काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसका नाम है टाइप्स ऑफ टूर्नामेंट। ये आप लोग के काफी इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि फिक्सचर्स हमको दो टाइप के जो टूर्नामेंट है उसी पे देखना है। पहला होता है नॉकआउट टूर्नामेंट। नॉकआउट टूर्नामेंट को ना एलिमिनेशन टूर्नामेंट भी कहते हैं, करो या मरो या डू या डाई मैच भी कहते हैं। क्लियर है यहाँ तक? यहाँ पे क्या होता है, दो टीम जैसे एक दूसरे के साथ मैच खेल रही है, ए टीम और B team. For example A team जीत गई तो बी टीम डायरेक्टली टूर्नामेंट से बाहर, इसलिए इसको एलिमिनेशन टूर्नामेंट भी कहते हैं। यहाँ पे जो जीतेगा वही टूर्नामेंट में आगे बढ़ेगा, जो हारेगा वो अपने घर चले जाएगा। क्लियर है यहाँ तक के? जैसे यहाँ पे देखो फर्स्ट टीम सेकंड टीम एक दूसरे के साथ मैच खेल रही है, तो लेट से यहाँ से फर्स्ट टीम जीत गई तो सेकंड टीम बाहर हो जाएगी। क्लियर है? तो इस तरीके से मैचेस होते हैं, कैसे बनते हैं ये फिक्सचर्स है, अगले वीडियो में हम समझ लेंगे अच्छे से। क्लियर है? तो नॉकआउट टूर्नामेंट के बारे में क्लियर हुआ। यहाँ पे टीम्स एक दूसरे के साथ मैच खेलती है, जो जीतती है वो टूर्नामेंट में कंटिन्यू करेगी, जो हार जाएगी वो डायरेक्टली एलिमिनेट हो जाएगी टूर्नामेंट से। अगला जो टूर्नामेंट है वो है लीग टूर्नामेंट। लीग टूर्नामेंट ऐसे टाइप का नहीं होता कि यार एक बार हार गए तो सीधे बाहर, ऐसा नहीं यार, थोड़ा सा लाज रख देते हैं कि किसी दिन पता चल रहा है आपका दिन ही नहीं था। तो लीग टूर्नामेंट में क्या होता है, लेट से दो टीम एक दूसरे के साथ मैच खेल रही थी, दूसरी टीम हार गई, तो उसको डायरेक्टली बाहर नहीं करेंगे, उसको एक या एक से ज्यादा चांस दिए जाएंगे कि यार तू खेल ले भाई, एक दो बार खेल कर देख ले, अगर अच्छा रहता है then आगे कंटिन्यू करना।
समझ में आया मेरी बात? तो लीग टूर्नामेंट में डायरेक्टली एलिमिनेट नहीं किया जाता है। लीग टूर्नामेंट के दो और नाम होते हैं, इसको बर्जर सिस्टम भी कहते हैं और साथ में इसे राउंड रॉबिन टूर्नामेंट भी कहा जाता है। ये चीज याद रखना काफी इंपॉर्टेंट है। अब आप में से काफी सारे लोग कहेंगे कि यार भैया नॉकआउट टूर्नामेंट में तो डायरेक्टली समझ में आ रहा है कि विनर कौन है, विनर वो है जो जीतेगा, जो हारेगा वो बाहर हो जाएगा। सीधी सिंपल बात है। लीग मैचेस में ऐसा क्या होता है? लीग मैचेस में क्या होता है कि यहाँ पॉइंट दिए जाते हैं। जैसे कोई एक टीम जीती तो उसको पॉइंट मिल गया, जो हारी उसको पॉइंट नहीं मिला। समझ में आया? अगली बार जो हारी थी वो जीत गई तो उसको पॉइंट मिला। तो यार पॉइंट टेबल में जिसके सबसे ज्यादा पॉइंट्स होंगे उसको विनर डिसाइड किया जाता है लीग टूर्नामेंट के अकॉर्डिंग। तो आप जानते होंगे आईपीएल मैचेस में पहले लीग बेसिस पे मैचेस खेलते हैं, फिर फाइनल मैचेस जो रहते हैं वो नॉकआउट पे होते हैं, जो हारेगा वो डायरेक्टली बाहर। तो आप इसलिए देखते होंगे कि लीग टूर्नामेंट जो है वो बहुत लॉन्ग टूर्नामेंट होते हैं, बहुत लंबे वक्त तक चलते हैं, और जो नॉकआउट टूर्नामेंट होते हैं वो शॉर्ट पीरियड टूर्नामेंट होते हैं, कम टाइम में खत्म हो जाते हैं। ये लेस एक्सपेंसिव होते हैं क्योंकि कम टाइम में इनमें यार बहुत कम खर्चा आएगा as compare to league tournament के। क्लियर है यहाँ तक के? अब जो नेक्स्ट टाइप का टूर्नामेंट, इसका नाम है कॉम्बिनेशन टूर्नामेंट। कॉम्बिनेशन टूर्नामेंट कोई नया वया नहीं है, ऐसे हलवा है। जो अभी आपने पढ़े ना लीग टूर्नामेंट और नॉकआउट टूर्नामेंट, उन दोनों को कंबाइन करके कुछ नए चार फॉर्म बना दिए गए और कुछ नहीं, एकदम हलवे टाइप का। ध्यान से सुनना। देखो कॉम्बिनेशन टूर्नामेंट में होता क्या, कॉम्बिनेशन टूर्नामेंट में सबसे पहले ना, कॉम्बिनेशन टूर्नामेंट में सबसे पहले जोन्स में डिवाइड कर देते टीम। मतलब क्या, लेट से चार जोन बना दिए, zone A, zone B, zone C और जोन डी। लेट से 16 टीम्स खेल रही है और मैंने चार जोन बना दिया। क्लियर है यहां तक के? चार जोन या चार ग्रुप्स बना दिया। क्लियर है? समझो हर जोन के अंदर चार चार टीम है, हर जोन के अंदर चार चार टीम है। तो कॉम्बिनेशन टूर्नामेंट ये कहता है कि सबसे पहले जो भी मैचेस करा रहे हो पहले वो जोन बेसिस पे करा दो। क्लियर है? और आप जानते हो कि जोन के अंदर लेट से चार चार टीमें एक दूसरे के साथ कंपीट करेगी और एक एक विनर निकल के आएगी। मतलब क्या, हर जोन के इंडिविजुअल विनर्स होंगे। तो मैं यहां पे लिख दूं कि जैसे जोन ए का एक विनर, जोन बी का एक विनर, जोन सी का एक विनर और जोन डी का एक विनर। मैं कह सकता हूं हर जोन से विनर्स निकल के आए। तो कॉम्बिनेशन टूर्नामेंट का क्या कहना है कि जितने भी नंबर ऑफ टीम्स हैं उनको पहले जोन लेवल पे डिवाइड कर दो या ग्रुप्स में डिवाइड कर दो, पहले उनको ग्रुप वाइज मैचेस कराओ। मतलब इस जोन के अंदर जितनी टीम्स रहेगी बी जोन के अंदर वो एक दूसरे के साथ कंपीट करेगी, जोन ए के अंदर जितनी टीम्स रहेगी वो एक दूसरे के साथ कंपीट करेगी, जोन सी के अंदर जितनी टीम्स रहेगी वो एक दूसरे के साथ कंपीट करेगी, और जोन जो आप लोग का 4 उसके अंदर जितनी भी टीम्स रहेगी, जोन नंबर डी होना चाहिए, जितनी भी टीम्स होगी वो एक दूसरे के साथ कंपीट करेगी। मतलब क्या, जोन लेवल पे पहले मैचेस होंगे, एक दूसरे के साथ कंपीट करेंगे, हर जोन से एक एक विनर निकल के आएंगे और ये जितने भी विनर्स निकल कर आए हैं ये फाइनली फिर मैचेस खेलेंगे और इनके बीच से निकल के आएगा एक फाइनल विनर, इनके बीच से निकल के आएगा फाइनल विनर। अब ये कैसे डिसाइड करेंगे कि यार कौन किस लेवल पे खेलेगा, नॉकआउट के बेसिस पे करेगा, लीग के बेसिस पे। अब देखो कॉम्बिनेशन टूर्नामेंट को चार फॉर्म में डिवाइड कर दिया गया, knockout cum knockout, league cum league, नॉकआउट कम लीग और लीग कम नॉकआउट। अब ये क्या बोला है, देखो ध्यान से देखना, जो कम से पहले लिखा हुआ है उसका मतलब है कि ये जोन लेवल के बेसिस पे मैचेस होंगे, और जो कम के बाद लिखा है मतलब जोन के विनर्स के बीच में मैच होंगे। मतलब क्या, लेट से नॉकआउट कम लीग है या सॉरी नॉकआउट कम नॉकआउट है, तो इसमें ध्यान देना सबसे पहले जोन लेवल पे नॉकआउट बेसिस पे मैचेस होंगे और उनके विनर्स जो निकल कर आएंगे जोन के, उनके बीच में नॉकआउट बेसिस पे होगा। लीग कम लीग का मतलब क्या, पहले जितने भी जोन लेवल है उनके बीच में यार लीग बेसिस पे मैच होंगे, उनके जितने विनर निकल के आएंगे उनका भी मैचेस लीग बेसिस पे होगा। नॉकआउट कम लीग का मतलब क्या, जितने भी मैचेस हैं वो पहले नॉकआउट बेसिस पे होंगे और उनके जो विनर्स निकल के आएंगे उनके बीच में लीग मैचेस होगा। लीग कम नॉकआउट क्या है, ये बहुत ज्यादा फेमस है आज के टाइम, मैक्सिमम टूर्नामेंट में यही होता है, जैसे आईपीएल में भी देखते होंगे आप, पहले जितनी भी टीम्स है पहले वो जोन लेवल पे डिवाइड हो जाती है और पहले क्या करती है वो लीग बेसिस पे मैचेस खेलती है। उनके जितने भी विनर्स हैं जो निकल के आएंगे हर जोन के, वो उसके बाद नॉकआउट बेसिस पे मैचेस खेलते हैं। कितनों को ये चीज समझ में आई? तो याद रखिएगा कॉम्बिनेशन टूर्नामेंट लीग और नॉकआउट का ही कंबाइंड फॉर्म है, बस कुछ इस तरीके से मैचेस कराए जाते हैं जहां पे पहले जोन लेवल पे मैच होते हैं, जोन लेवल के जो विनर निकल के आते हैं उनके बाद फिर उनके मैचेस होते हैं। लेकिन वो कैसे होंगे वो डिपेंड करेगा इस पे कि ये नॉकआउट कम नॉकआउट है, लीग कम लीग है, लीग कम नॉकआउट है या नॉकआउट कम लीग है। याद रखना कम से पहले जो लिखा वो जोन लेवल के बीच में मैचेस, कम के बाद जो लिखा वो जोन लेवल के जितने विनर्स थे उनके बीच में मैच। समझ में आया? I hope तुम लोग को यहां तक क्लियर हो चुका होगा। चलो लास्ट टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं जिसका नाम है चैलेंज टूर्नामेंट। तो चैलेंज टूर्नामेंट क्या होता है? चैलेंज टूर्नामेंट बेसिकली यहाँ पे आप डायरेक्टली चैलेंज कर दे रहे हो एक पर्सन दूसरे पर्सन को। जैसे यार जॉन सीना ने अंडरटेकर को डायरेक्टली चैलेंज कर दिया था 1 on 1। तो ये ज्यादातर रेसलिंग और इस टाइप रिलेटेड जो स्पोर्ट्स इवेंट रहते हैं उसमें होता है। तो चैलेंज टूर्नामेंट में क्या होता है, डायरेक्टली 1 on 1 contest होता है टीम का या फिर पार्टिसिपेंट का। I hope तुम लोग को क्लियर हुआ। हलवा सा टॉपिक है, मेरे ख्याल से यहां तक के क्लियर हो चुका होगा। तो यहां तक के था हमारा आज का टॉपिक। I hope तुम लोग को सभी की सभी चीजें अच्छे से क्लियर हो चुकी होंगी। बस ये एक चीज याद रखिएगा, अच्छी प्रैक्टिस करो। इसके बाद बस एक बार आप बुक रीड कर लेना, जिसने बुक नहीं लिया है आप लोग ले सकते हो यार। प्रिंटेड फॉर्मेट में आप लोग को यार अमेजॉन फ्लिपकार्ट दोनों में अवेलेबल है। लेकिन अगर आपको स्पेशल 20% डिस्काउंट चाहिए बाय यूजिंग फेस्टिवल कोड तो आप Notionpress से ले लेना। मैं आपको खुद रिकमेंड करूंगा कि आप Notionpress से ले लो, आप लोग के लिए बेस्ट डील इसमें रहेगी। और अगर आप लोग किंडल में लेना चाहते हो ई बुक के फॉर्मेट में तो आप किंडल से भी ले सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है। आपको क्या करना है, एक बार ये पूरा वीडियो देखने के बाद बुक को एक बार रीड कर लेना है, आप लोग के लिए सफिशिएंट रहेगा। आप लोग बहुत तगड़े स्कोर कर लोगे मार्क्स, मेरी गारंटी है यार। तुम्हारे सीनियर से पूछ लेना, पुराने वीडियोस में जाके देख लेना, बहुत वैल्यूएबल कंटेंट रहा है आप सभी लोग के लिए। तो इसको आप ले लो जल्द से जल्द और अपनी प्रिपरेशन चालू करो। तो चलिए एंड करते हैं आज के इस वीडियो को। प्लीज यार चैनल को सब्सक्राइब मारे, सपोर्ट दिखाओ दोस्तों। साथ ही साथ आप लोग अनअकैडमी फॉलोअप कर सकते हो मुझे, जहां पे प्यारा प्यारा कंटेंट मैं लाता रहता हूँ। इंस्टा पे फॉलोअप कर सकते हो जहां पे आप लोग रेगुलरली मेरे साथ जुड़े रह सकते हो। साथ में टेलीग्राम के ग्रुप और चैनल को दोनों को ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है। सारी इंपॉर्टेंट लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है। फिजिक्स के लिए भी मैंने कोर्स लेकर आ चुका हूं, सिलम सीरीज मीम मटेरियल के साथ, क्लास 12 के पॉइंट ऑफ व्यू से आप लोग उसको भी एंजॉय कर सकते हो, लिंक उसकी भी डिस्क्रिप्शन में गिवन है।
तो एंड करते हैं आज के इस वीडियो को। I hope आप लोग को यार ये सीरीज में काफी मजा आया होगा। मिलता हूं मैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय। पढ़ाई करते रहो, सदा सेक्सी रहो मेरे स्टूडेंट्स, मेरी जान। Bye bye.